नमो नारायण, जय महाकाल, जय मां बगलामुखी। सभी मेरे दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। आशा करता हूं आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और आपकी आध्यात्मिक उन्नति आगे बढ़ रही होगी। आज के मेरे वीडियो का टॉपिक है कि अगर आपको ये लक्षण मिलते हैं तो कोई divya shakti आपके साथ चल रही है। इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले एक कॉमन क्वेश्चन मोस्टली आप लोग पूछते रहते हैं और आपके मन में भी ये जिज्ञासा जरूर रहती है कि मैं जिस भी देवी देवता को पूछता या पूछती हूँ उसके अलावा मुझे दूसरे देवी देवता सपने में क्यों दिखाई देते हैं। एक एग्जाम्पल, एक उदाहरण के रूप में आप krishna भगवान को पूछते हैं लेकिन सपने में आपको शिव भगवान दिखाई देते हैं, या फिर आप शिव भगवान की पूजा करते हैं, सपने में आपको माँ काली दिखाई देती है। इसका एक सीधा सा बिना घुमाए हुए जवाब यही होगा कि देखिए, भगवान तो वैसे एक ही है, परम ब्रह्म एक है, लेकिन उनके रूप अलग अलग हैं। विभिन्न प्रकार के अवतार उन्होंने लिए थे और सबके ऊपर अलग अलग चीज की जिम्मेदारी सौंपी गई है, क्योंकि एक जगह से भगवान एक जगह पर कई सारे कामों को नहीं निपटा सकते हैं, तो उन्होंने अपने अपने रूप लिए हैं जो चीजों का भार देखते हैं। अब कोई हवा को संचालित कर रहे हैं, कोई बिजली को संचालित कर रहे हैं, कोई पानी दे रहे हैं, कोई जल दे रहे हैं, सबके कार्यभार हैं। जैसे आपके घर में भी सबके अलग अलग कार्य होते हैं, जैसे किसी एक संस्था कंपनी में भी सबके अलग अलग काम होते हैं, उसी तरीके से काम है और रूप एक है लेकिन अलग अलग डिस्ट्रीब्यूट कर दिया है ताकि एक समय में कई जगह में वो काम कर सके। तो उसी तरीके से भगवान एक ही है लेकिन अनेकों रूप है। अब आपने जो रूप को चुना है, आपने जिस रूप को चुना है वो आपके इष्ट हुए, यानी आपके मन से आवाज आई, आपने चाहे किसी कारणवश से चुना होगा, या आपको उनकी फेस अच्छा लगा, स्माइल अच्छी लगी, उनका पहनावा अच्छा लगा, देखने में आकर्षित लगे, या उनके बारे में आपने कहानियां सुनी, कोई भी बात हो सकती है, लेकिन आपको वो अच्छे लगे, आपने चुन लिया। लेकिन ये जरूरी नहीं है कि आपने जो चुनाव किया ishwar ने भी आपका चुनाव किया हो, है ना। ishwar आपका चुनाव आपके प्रारब्ध से करते हैं। अब होता क्या है कि जो आपके पूर्वज हैं वो पहले से किसी देवी देवता को पूजते आ रहे हैं, तो वही आपके इष्ट हुए। तो यही बात होती है कि मोस्टली आपके कुल देवी देवता का आपके ऊपर ऑलरेडी प्रभाव होता है, आपके ऊपर उनकी छत्र छाया होती है, वो divya shakti आपके हमेशा साथ चलती है।
तो इसीलिए आप पूजा कुछ करते हैं लेकिन सपने में आपको कोई दिखाई देता, आपकी मर्जी है कि सपने में जो दिखाई दे रहा है आप उसकी पूजा करें या अपनी पूजा को आप कंटिन्यू कर सकते हैं। एट the end में सारी शक्तियां एक है। अब हम बात करते हैं इस वीडियो के बारे में। कुछ ऐसे संकेत होते हैं जिससे पता चलता है कि कोई divya shakti हमारे साथ है। बहुत बार मेरे साथ भी ऐसा हुआ है और आपके साथ भी ऐसा होता होगा कि हम सपने में या तो देवी देवता से बात कर रहे हैं या फिर सपने में हम उन देवता के तीर्थ स्थल में उनकी जगह में भी जाते हैं। कई कई बार तो सपने में ऐसे अद्भुत दृश्य आते हैं कि हम उस मंदिर को, उस जगह को जानते भी नहीं है, लेकिन वो हमें दिखाई देता है। तो इसके बारे में थोड़ा सा आप रिसर्च करें, थोड़ा सा डीप गहराई में जाते हैं अगर, तो कहीं ना कहीं उस चीज का जुड़ाव आपसे होता है, या आपके पूर्वजों ने या आपने किसी ने भी कोई ऐसी मनसा मांगी होगी कि मेरा ये काम होने पर मैं इस जगह में आऊंगा या आऊंगी। इसके अलावा बहुत से ऐसे और भी काम होते हैं जिससे पता चलता है कि divya shakti हमारे साथ है और चल रही है। कोई काम अगर आपका अपने आप बनने लग जाता है तो भी दिव्य शक्तियां साथ होती हैं। और अगर आप किसी को भी परेशान नहीं करते हैं, किसी से बदला नहीं लेते हैं, आप किसी के जवाब को पलट के जवाब नहीं देते हैं, आप मुस्कुरा देते हैं और आप देखते हैं कुछ दिनों के बाद आपको समाचार मिलता है कि उसके साथ ऐसा हो गया, उसके साथ ऐसा हो गया, यानी ishwar ने आपका बदला ले लिया। तो बहुतों में से आपके साथ ऐसा होता होगा। और कई कई बार ऐसा भी होता है कि आप उस ishwar की भक्ति में बहुत ज्यादा खो जाते हैं, आपकी आंखों से आंसू आते हैं, आपके रोंगटे खड़े हो जाते हैं, आपका उस ishwar के प्रति बहुत ज्यादा लगाव होता है और जब भी आप उसको देखते हैं या उनके गाने सुनते हैं, भजन सुनते हैं, तो आपका शरीर झूमने लगता है, भक्ति में आप खो जाते हैं और ऐसा लगता है इनके सिवा कोई है नहीं। और ये होता है तब जब आप बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा आप भक्ति में इन्वॉल्व होते हैं, खो जाते हैं। ये सबके साथ नहीं होता है, जिसकी भक्ति सच्ची होगी उसी के साथ ही ये चीजें होती हैं। तो ये कुछ लक्षण होते हैं जिनसे पता चलता है कि कोई divya shakti आपके साथ है। उसके अलावा भी अगर आपको भाग्य का सपोर्ट मिलता है, आपके घर में मांगलिक कार्यक्रम होते हैं, बहुत समय हो गया हो या कभी आपके घर में कोई बीमार नहीं पड़ा होता, ishwar ना करे किसी घर में कोई बीमार हो, लेकिन ये एक तर्क है कि आपके घर में अगर कोई बिना पैसे खर्च करे अच्छे से जी रहा है जीवन, तो निश्चित ही कोई divya shakti आपके साथ में है। कोई आपके घर में बाल बांका ना कर पाए, कोई काला जादू, निगेटिव ऊर्जा किसी प्रकार की ना आ पाए और सारे मांगलिक कार्यक्रम आपके सुचारू रूप से, अच्छे रूप से हो जाएं, तो निश्चित ही कोई divya shakti आपके साथ होती है। और इसके बहुत सारे और भी उदाहरण होते हैं, जैसे हमेशा आपके कानों में कोई ध्वनि सुनाई दे, कोई आपको ऊर्जा का एहसास हो, सुहानी हवा का एहसास हो आपको, और जब भी आप पूजा पाठ करें आपके पूजा के दिए में तरह तरह की आकृतियां बन जाए, आपके गोदी में, आपके लैप में, आपके शरीर पे कोई फूल माला आके गिर जाए, आपके दिए में बहुत ज्यादा तीव्रता आ जाए, या तो दिया फड़फड़ाने लग जाए, ऊपर की तरफ हो जाए, या फिर आपकी अगरबत्ती, धूप बत्ती आप जो भी जलाते हो भगवान के चरणों की तरफ मुड़ जाए, तो ये इंडिकेशंस होता है कि कोई divya shakti आपके साथ है। और आप देखेंगे एक नंबर भी आपको बहुत ज्यादा दिखाई देता है बार बार, जैसे one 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 two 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 two, ये सब नंबर्स आपको दिखाते हैं, एंजल्स नंबर होते हैं, ये हमारे दिमाग का भी अफर्मेशंस होता है। जो भी आपको भगवान सपने में दिखाई दे रहे हों वही आपके इष्ट हैं, आप उनको पूजिए। हो सकता है कि आप गलत डॉक्टर के पास जा रहे हो, कभी कभी ऐसा भी होता है। खैर, जिसको ये बात सही लगे वो ही अपनाए, अगर आपको ये सही नहीं लग रही है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं, छोड़ सकते हैं। लेकिन मेरा समझाने का काम है कि ये उसी तरीके से है जैसे आपको जिस चीज से प्रॉब्लम्स होगी आप हमेशा उसी डॉक्टर के पास जाएंगे, या ना कि अगर आपको हड्डी की प्रॉब्लम है तो आप किसी ऐसे बुखार वाले डॉक्टर के पास चले गए, है ना। तो बस इतनी सी बात है कि जो आपको सपने में ज्यादा बार बार, अगर एक एक बार नहीं, अगर बार बार ही वही दर्शन दिखाई दे रहा है, मतलब वही आपका प्रारब्ध है और वहां से आपको सफलता जल्दी मिलेगी। एक एग्जाम्पल और समझिए कि आपके पूरे स्कूल का एक हेडमास्टर होता है, प्रधान अध्यापक, प्रिंसिपल, लेकिन प्रिंसिपल पढ़ाई नहीं करवाता है मोस्टली, है ना, वो टेक केयर करता है, शायद ही एक क्लास ले ले, एक विषय सब्जेक्ट ले ले, लेकिन ज्यादातर पढ़ाई नहीं करते हैं, स्कूल का पूरा कार्यभार संभालते हैं। तो क्या आप उनके पास जाते हैं क्या पढ़ाई करने के लिए? नहीं, पर्टिकुलर हर क्लास का, हर चीज का एक टीचर होता है, ठीक है, तो हम उनके पास ही वही सब्जेक्ट हम लेने जाते हैं। तो बस इतनी सी बात है कि पर्टिकुलर एक सब्जेक्ट का जो टीचर होता है, उसी प्रकार से आपके लिए भी एक भगवान निर्धारित है जो आपके इष्ट है, जो आपके साथ हमेशा पैदा होते ही चलते हैं। क्योंकि आप अभी पैदा हुए हैं, लेकिन आपके पहले जो पूर्वज थे उन्होंने उस भगवान को पूजा हुआ है, वो ऑलरेडी सिद्ध थे, आपके प्रहरी हैं, वो आपके रक्षक हैं, आपके कुल के वो देवता हैं। तो बस इतनी सी बात है। और जो भी लोगों को ये वीडियो पसंद आया है, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करें। जो लोग मेरे चैनल पर नए आए हैं, बेल आइकन नोटिफिकेशन को भी दबाएं ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करेंगे तो नेक्स्ट जो लोग हैं जिनको वाकई में इसकी जरूरत है उन तक पहुंचेगा। अभी के लिए आप सभी लोग खुश रहें, स्वस्थ रहें और आपकी आध्यात्मिक उन्नति आगे बढ़ती रहे। जय महाकाल, जय बाबा Baglamukhi.